Welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में कुछ फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग बात करते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकली हुई है, ये स्टेट लेवल पर निकली हुई है या सेंट्रल लेवल पर निकली हुई है। तो यहाँ पर जो फार्मासिस्ट की पोस्ट रहने वाली है वो government medical college and hospital में रहने वाली है। अभी इसकी लोकेशन और भी बहुत सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सारी चीज़ों को लेके हम बात करेंगे यहाँ पर। तो ये जो वैकेंसी निकली हुई है ये किस डिपार्टमेंट में निकली हुई है? ये निकली हुई है Chandigarh state AIDS control society department में ये वैकेंसी रहने वाली हैं, जो कि चंडीगढ़ लोकेटेड है। नंबर ऑफ पोस्ट की बात कर रहे हैं तो वन नंबर ऑफ पोस्ट रहने वाली है फार्मासिस्ट की। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर रहे हैं तो आपके पास में डिग्री इन फार्मेसी होना चाहिए रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट से, या फिर आपके पास में डिप्लोमा इन फार्मेसी होना चाहिए, और आप एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होने चाहिए स्टेट फार्मेसी काउंसिल में। आपको ये बहुत ध्यान रखना है कि आपके पास में अगर डिप्लोमा इन फार्मेसी है तो आपके पास में थ्री ईयर एक्सपीरियंस होना बहुत मैंडेटरी है। यहाँ पर एक्सपीरियंस आपके पास में होगा तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। बट अगर आपने बैचलर इन फार्मेसी किया हुआ है तो आपके लिए यहाँ पर किसी भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। Degree in pharmacy means B pharmacy के बाद आप एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट हैं किसी भी स्टेट में तो आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बट डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले स्टूडेंट के लिए थ्री ईयर एक्सपीरियंस होना मैंडेटरी है और साथ ही साथ स्टेट फार्मेसी काउंसिल में एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट होना भी मैंडेटरी है। अगर यहाँ पर सैलरी की बात कर लें तो थर्टीन थाउजेंड पर मंथ सैलरी रहने वाली है। किस तरीके से यहाँ पर आपको ये फॉर्म के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पर बता रहा है द डिज़ायर कैंडिडेट, जो कैंडिडेट इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए किस तरीके से वो इस फॉर्म को आप अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको आपका जो रिज्यूम, जो सीवी है, जो बायोडाटा है, उसका आपको जीरोक्स करना है, रिज्यूम का, सीवी का जीरोक्स करना है, प्रिंट निकालना है, और उसके साथ में आपको सेल्फ अटेस्टेड, खुद से अटेस्ट की हुई सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर फ़ोटोकॉपीज़ लेनी है सर्टिफिकेट्स की, जितने भी आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन से रिलेटेड सर्टिफिकेट्स हैं उनकी जीरोक्स, और एज ए रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट का सर्टिफिकेट है उसका जीरोक्स, रिन्यूएबल बुक का जीरोक्स, और अगर आपने डिप्लोमा इन फार्मेसी किया है तो आपका वर्किंग एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट भी यहाँ पर होना मैंडेटरी है। और उसके बाद में one recent passport size photograph भी आपके पास में होना ज़रूरी है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स और आपका जो बायोडाटा है, जो सीवी है, जो रिज्यूम है, वो सारे डॉक्यूमेंट्स को कंबाइंड करके मिला के यहाँ पर बता रहा है कि आपको ये कहाँ पर सबमिट करने हैं? Chairman steering committee A R T C और रूम नंबर भी यहाँ पर बता दिया है, इन्होंने मेंशन कर दिया है कि आपको किस रूम नंबर में जाना है। तो यहाँ पर room number B five four zero five government medical college and hospital level fifth block B sector बत्तीस चंडीगढ़। यहाँ पर आपको ये फॉर्म को सबमिट करना है। Then submit करने के बाद ये आपको इन्फॉर्म करेंगे बाय मेल और बाय कॉन्टैक्ट नंबर, जो कि आपके बायोडाटा पर कॉन्टैक्ट नंबर और मेल एड्रेस दिया होगा, उससे ये आपको कांटेक्ट करेंगे और आगे का प्रोसेस जो भी होगा, इंटरव्यू या फिर रिटन एग्ज़ाम, उसके लिए आपको कॉल के थ्रू ये इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। इस फॉर्म की लास्ट डेट जो रहने वाली है वो सात जनवरी 2022 तक रहने वाली है। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, जिससे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट में निकली हुई फार्मासिस्ट की वैकेंसियों के रिगार्डिंग अगर हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुंच सके।